Welcome to middle education. कैसे हैं मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, एमपी बोर्ड के टॉपर सीरीज़ में आप सबका स्वागत है। लीजिए अब कक्षा 10वीं के geography का एक अंतिम चैप्टर लेकर के आ चुका हूं। हमारे चैप्टर का नाम है राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएं। हम देखेंगे कि इनके कौन कौन से प्रश्न हमारी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं और क्या होगा सही उत्तर। देखिए स्टूडेंट्स, जब मैं दिन भर मेहनत करता हूं तब जाकर के कहीं पाठ के बीच से 10 प्रश्न निकलते हैं और आपको पता है ना, प्रश्न निकालना फिर इस प्रकार से स्लाइड में बनाना और वीडियो बनाना काफ़ी कठिन हो जाता है। लगभग मुझे 4 से 5 घंटे 10 प्रश्न के लिए देने पड़ते हैं। फिर भी आपका रिएक्शन क्या रहता है कि ना तो सही से आप वीडियो को देखते हैं ना तो पढ़ाई करते हैं। कोई बात नहीं, ये अंतिम वीडियो होने जा रहा है। इसके बाद यदि आप लोग का डिमांड होगा तो वीडियोस आएंगे, वरना वीडियो आना बंद हो जाएगा। चलिए खैर, हम फाइनली सभी क्वेश्चंस को देख लेते हैं किस प्रकार से प्रश्न पूछा गया है एंड क्या होगा सही उत्तर। लेकिन उसके पहले हम आपसे यही बोलेंगे कि अब आपके सामने क्वेश्चन ऑफ the day का सही आंसर मैं बताने वाला हूं। हमारा प्रश्न कह रहा था, प्रदूषण को कम करने के लिए कौन से उपाय उठाए जा सकते हैं। ऑप्शंस, प्रदूषित जल को नदियों में ना बहाया जाए, क्या इससे प्रदूषण कम हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। सेकंड नंबर, जल को साफ करके प्रवाहित करना चाहिए। नहीं, ऐसा कुछ नहीं भाई, कौन साफ करके प्रवाहित करेगा। ठीक। नेक्स्ट, जल विद्युत का प्रयोग करना चाहिए, ये भी नहीं हो सकता। ऐसे मशीनरी का प्रयोग करना चाहिए जो कम ध्वनि उत्पन्न करे, ध्वनि का प्रदूषण से कोई मतलब नहीं है। तो इसका सही आंसर आपको ऑप्शन नंबर ए पे ही टिक करना होगा, प्रदूषित जल को नदियों में नहीं बहाना चाहिए, ये इसका सही उत्तर है। चलिए, तो आज हम चैप्टर 7 जो हमारा पूछा है राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था के जीवन, यहाँ के क्वेश्चंस को कवर करते हैं। लेकिन उसके पहले मैं आपसे यही बोलूँगा, डिफरेंट प्रकार के सोशल मीडिया साइट हैं जैसे कि YouTube, Telegram, Instagram and Twitter. आप यहाँ पर मेरे से कनेक्ट हो सकते हो। सभी का आईडी यहाँ पर आपके सामने लिख दिया गया है। सिंपल सा जाइए, जिस भी प्लेटफॉर्म में आपको सर्च करना है उसके सामने आईडी लिखा है, उस नाम से सर्च कीजिए, आसानी से आप मुझे फाइंड कर सकती हैं। इतना ही नहीं, आप ये जो कार्यक्रम देख रहे हैं इसका पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। इसके अलावा जाइए गूगल पे www.ascclasses.com लिखिए और वहाँ से पीडीएफ को डाउनलोड कीजिए। आज का हमारा पहला प्रश्न ये रहा अब आपकी स्क्रीन के सामने। देखिए, पहला नंबर कहता है कि स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग किसको जोड़ती है। सबसे पहले मैं बता देता हूँ स्वर्णिम चतुर्भुज है क्या और इसका नाम क्यों पड़ा। देखो, हमारे भारत देश में 4 ऐसे शहर हैं जो कि बहुत बड़े शहर हैं और जहाँ से अच्छा खासा उद्योग लगाए गए थे प्राचीन काल में भी और वर्तमान में भी, और अच्छा खासा पैसा जनरेट होता है। वो नगर कौन कौन से हैं? तो उत्तर भारत में हो गया हमारा दिल्ली, हमारा पूर्वी साइड हो गया मुंबई, दक्षिण साइड हो गया चेन्नई और पूर्वी साइड सॉरी पश्चिम साइड मुंबई और पूर्वी साइड हो गया कलकत्ता, मतलब दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कलकत्ता। ठीक, तो इस प्रकार से सड़क बनाया गया है। ये जो मेन मेन शहर हैं इनको जोड़ने के लिए इस प्रकार सड़क जो बनाया गया है इसे कहते हैं स्वर्णिम चतुर्भुज। चतुर्भुज क्यों? क्योंकि देखो चतुर्भुज के आकार का बन रहा है ना, इसलिए इसका नाम पड़ा स्वर्णिम चतुर्भुज। अभी कहता है राजमार्ग किसको जोड़ता है? हमारे ऑप्शन हैं चार महानगरों को, राज्य मार्गों को, जिला मार्गों को या फिर अन्य सड़क को। तो मैंने आपको नाम बताया महानगर के, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कलकत्ता। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब मैं उम्मीद करता हूँ स्वर्णिम चतुर्भुज से संबंधित जितने भी प्रश्न आएंगे तुमसे सभी प्रश्न बन जाएंगे। आगे देखते हैं सेकंड नंबर, सड़क परिवहन के साथ साथ कौन से परिवहन के साधन और भी हैं? हमारे ऑप्शन हैं रेल, वायु और जल, रेल और जल, वायु और जल, और यहाँ पर जल और पाइपलाइन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रेल परिवहन, वायु परिवहन और जल परिवहन। ये चार परिवहन है। सबसे पहले सड़क, फिर रेल, फिर वायु और जल। सबसे सस्ता परिवहन माना जाता है आपके जल परिवहन को, ठीक, इस बात को ध्यान रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। स्वर्णिम चतुर्भुज महानगर या फिर महाराज्य मार्ग कितने लेन वाला बना है? लेन का मतलब क्या होगा? मतलब एक सड़क निकली है, सड़क में कितने लाइनें निकली है। जैसे तुम आमतौर पर देखे होगे गाँव वाँव में कि बीच में डिवाइडर होता है और एक सड़क उधर जाती है, दूसरी सड़क इधर रहती है, ठीक। तो जाने वाले उधर जाते हैं और आने वाले इधर जाते हैं, इसी प्रकार रहता है ना। लेकिन जो हमारा स्वर्णिम चतुर्भुज है वहाँ पर कितने लेन है? तो वहाँ पर 6 लेन है, इस बात को ध्यान रखना। देखो कैसे मैं बना के समझाता हूँ। एक हो गया आपका मेन डिवाइडर, ठीक, एक मेन हो गया, मेन एकदम यहाँ से पहला लाइन आपका इस प्रकार से निकला है, ये रहा, ठीक। दूसरा लाइन आपका किस प्रकार से निकला है, ये रहा दूसरा और ये रहा दूसरा। एक और लाइन निकला है तीसरा लाइन, ये रहा तीसरा और ये रहा तीसरा, मतलब टोटल 1 2 3 4 5 6, मतलब 6 लेन का आपका मार्ग है और धाए धाए गाड़ी भगती है। आपको जिस मार्ग में आना वहाँ गाड़ी चलाओ, ठीक, एकदम बहुत ही तगड़ा बना होता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी पे आपको टिक करना था। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चौथा नंबर कहता है राष्ट्रीय राजमार्ग का रख रखाव किसके अधिकार क्षेत्र में होता है? तो इसका सही आंसर लिखेंगे NHAI। इसका फुल फॉर्म क्या होगा? National highway authority of India, ठीक, NI है, ठीक, national highway authority of India, यही इसका देखरेख करता है और राष्ट्रीय राजमार्ग बनाने का काम भी इन्हीं का होता है, ठीक। एक चीज़ और तुम देखे होगे PWD अभी जबलपुर में सड़कें बन रही हैं, ठीक है, इंदौर में सड़कें बन रही हैं, तो उनका कार्य कर रहा है PWD। PWD मतलब होता है पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट। ये तुम जबलपुर से बिलोंग करते हो, देखे होगे कि जबलपुर में एक सेकंड ना, यहाँ जो मदन महल का स्टेशन है वहाँ से लेकर के और आपका क्या नाम है इस प्लेस का यार, रानीताल के आगे है, वहाँ पर पूरे नेशनल हाईवे बन रहा है, मतलब नेशनल हाईवे क्या ऊपर ऊपर ब्रिज बन रहा है, उसको बनाने का काम कर रहा है PWD मतलब पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट। ऐसे ही इंदौर में बन रहा है, इंदौर के विजयनगर में बन रहा है, तो वहाँ भी आप देख सकते हैं। चलिए जी आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
पांचवा नंबर कहता है किस राज्यमार्ग का प्रमुख उद्देश्य भारत के महानगरों को आपस में जोड़ना है? तो इसका सही आंसर है स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग, क्योंकि महानगरों को आपस में जोड़ने की बात कर रहा है और महानगर को जोड़ता है स्वर्णिम चतुर्भुज। कौन कौन से महानगर हैं? चारों महानगर का नाम पता होना चाहिए, ठीक है। कभी कभी परीक्षा में भी पूछ लेता है, तो दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कलकत्ता, ठीक, ये चतुर्भुज बन गया। ये स्वर्णिम है चतुर्भुज, मतलब यहाँ का मार्ग एकदम धाए धाए बना। यदि तुमको दिल्ली से मुंबई आना है तो एक नंबर हाईवे पाओगे तुम, ठीक है, ऐसे नहीं कहीं भी अपन जा रहे। आगे देखते हैं छठवां नंबर, पाइपलाइन का प्रमुख उपयोग क्या है? पाइपलाइन तुम सुने होगे यार, पाइपलाइन बहुत सुने होगे, क्योंकि ज़्यादातर गैसों का आदान प्रदान पाइपलाइन के थ्रू होता है। गैस बस नहीं, जो तेल वगैरह आते हैं ना, जो पेट्रोल वगैरह, पेट्रोल का उत्पादन तो हमारे हिंदुस्तान में होता नहीं है, होता है तो बहुत कम होता है। जो पेट्रोल आते हैं विदेश से, लाइक कतर से आता है, ईरान से आता है, ठीक, तो पाइपलाइन के थ्रू आता है। एक पाइप बिछा है उसमें तेल आता है। इसके अलावा जैसे तुम घर में सप्लाई देखोगे पानी आता है, ठीक, वैसे तेल आता है दूसरे क्षेत्र से हमारे हिंदुस्तान में। तो इसका सही आंसर क्या लगाएंगे? पानी पहुंचाने के लिए गैस, तेल और उर्वरक, तो उर्वरक तो नहीं आता तो ये ऑप्शन होगा नहीं। ठोस पदार्थ को तरल अवस्था में परिवर्तन रखने के लिए ठोस को तरल में बदलो, ये भी हो सकता है, ठीक है, और पानी हो सकता है, और उपरोक्त सभी यहाँ पर ऑप्शन दिया है। तो इसका सही आंसर में थोड़ी डाउट है भाई। देखो ये और ये तो होगा, लेकिन ये नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर उर्वरक लिखा है। यदि उर्वरक ना लिखा होता तो ये हो सकता है, ठीक, लेकिन उर्वरक लिखा है तो यहाँ पर ये होगा नहीं। बाकी ध्यान रखना, उर्वरक को काट दीजिए और आपका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी कहला जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, सातवां नंबर। सातवां नंबर कहता है सीमांत सड़क किसके अधीन होती है? अधीन का मतलब ये होता है कि जो सीमांत सड़क होती है उसका देखरेख कौन करता है? तो उसका देखरेख करने वाला है भारत सरकार प्राधिकरण, ठीक, यही उसका देखरेख करता है, यही उसको सुरक्षित करता है, जिसे आप NAHI के नाम से जानते हो, ठीक, ये चीज़ नहीं, NAHI, okay जी। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आठवां नंबर कहता है सड़क परिवहन किन किन समस्याओं से जूझ रहा है? हमारे ऑप्शंस हैं सड़कों पर ट्रैफिक जाम, हाँ भैया भयंकर ट्रैफिक रहता है, तुम महानगर में रात में निकल जाओ, अरे तुम, मैं खुद बता रहा हूँ, एक बार मैं गया था इंदौर, मुझे उज्जैन से इंदौर जाना था, यहाँ का समय लगा था 1 घंटे, ठीक है, 1 घंटे मैं उज्जैन से इंदौर पहुँच गया था। लेकिन इंदौर शहर के जब विजयनगर में मैं इंटर किया ना, तो विजयनगर से लेकर के राजवाड़ा तक पहुँचने में मुझे 1 घंटे लग गए थे। अब बताओ इतना ज़्यादा ट्रैफिक, इतना ज़्यादा ट्रैफिक क्या ही बोलें, मतलब इधर के घंटा इधर, इधर के घंटे बराबर हो जाते हैं, ठीक। तो बिल्कुल सड़कों पर ट्रैफिक जाम हो सकता है। 12 नंबर कहता है यातायात व यात्रियों की संख्या में अनुपात में सड़कों का अपर्याप्तता। इसका मतलब ये है कि यात्री ज़्यादा हैं, सड़क कम है।
तभी ना जाके भीड़ बढ़ता है, तभी ना जबलपुर जा करके अब हाईवे बन रहा है, ऊपर ऊपर बन रहा है, ओवर ब्रिज बन रहा है कि लो भैया वहाँ भी इंसान चलो, ठीक, कि जिसको जाना है मदन महल से लेकर के और आगे तक, रानीताल के आगे तक, तो वो जा सकता है। तो ये भी बिल्कुल हो सकता है। नेक्स्ट, बढ़ते हुए वाहनों के कारण सड़क भीड़ बढ़ी, मतलब वाहन आजकल बढ़ रहे हैं, आए दिन देखते हो सबका ड्रीम होता है कि यार हमको बाइक चाहिए, जिनके पास बाइक है उनको चाहिए कार, जिनके पास कार है उनको और बड़ी गाड़ी चाहिए, जिनके पास और बड़ी गाड़ी है उनको भाई हवाई जहाज चाहिए। मतलब सबका एक ड्रीम है कि यार हमारे पास होना चाहिए, हर घर ड्रीम है यार, सभी लोग का ड्रीम होता है कि यार बढ़िया अच्छा सा घर हो, एक अच्छी सी पत्नी हो सुंदर सी, एक अच्छा घर और एक अच्छा गाड़ी और पैसे हो अच्छा खासा, सबका ड्रीम है ये, ठीक है। तो भैया इसका सही आंसर आपको ऑप्शन नंबर दा पे टिक करना है, उपरोक्त सभी विकल्प सत्य हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, 9वां नंबर, किसे सबसे सस्ता परिवहन कहा जा सकता है? ऑप्शन है हवाई, जल, सड़क और रेल। देखो भैया तुम ज़्यादातर रेल और सड़क में यात्रा किए होगे, बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर सड़क परिवहन हो सकता है, लेकिन अगर आप सड़क परिवहन बोल रहे हो तो फिर समझो आपने वीडियो को अच्छे से नहीं देखा है। मैं वीडियो में आपको पहले ही बताया था कि सबसे सस्ता परिवहन जल परिवहन को माना जाता है और कम खर्चे में एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा सकते हैं, ठीक। तो इसका सही आंसर आपको लगाना है ऑप्शन नंबर बा is correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारा 10वां नंबर कह रहा है कि कौन सा पतन भारत के पश्चिमी घाट का प्रमुख पतन है। पतन मतलब होता है बंदरगाह, पतन मतलब ये मत समझना कि यार इंड हो गया, नहीं, पतन मतलब बंदरगाह। तो कौन सा बंदरगाह भारत के पश्चिम घाट में स्थित है? पश्चिम किधर कहलाएगा? इधर कहलाएगा उत्तर, इधर कहलाएगा दक्षिण, इधर कहलाएगा पूर्व और इधर कहलाएगा पश्चिम, मतलब इधर ये घाट स्थित हो। कांडला की बात करें तो कांडला गुजरात में, गुजरात इधर ही है, तो यही सही उत्तर हो जाएगा। लेकिन आगे देख लेते हैं तूतीकोरिन, तूतीकोरिन आपका चेन्नई में है, ये इधर है, ठीक है। कोचिन केरला ये इधर है, ठीक, और विशाखापट्टनम ये आपका इधर है, ठीक। तो इसका सही आंसर आपको लगाना है कांडला बंदरगाह, जिसे दीनदयाल के नाम से भी जानते हैं, और ये बंदरगाह है। बंदरगाह मतलब ये नहीं होता बेटा कि यहाँ बंदर कूदें, है ना। बहुत सारे बच्चे सोच लेंगे अच्छा यहाँ बहुत सारे बंदर कूदते हैं, नहीं, बंदरगाह या पतन उसे कहते हैं जहाँ पर हवाई जहाज रुकती है। हवाई जहाज की बात कर रहा हूँ, सॉरी जल जहाज रुकती है, हवाई जहाज नहीं, हवाई जहाज तो एयरपोर्ट कहते हैं, सॉरी, जल जहाज जहाँ पर रुकती है उसे बंदरगाह या पतन कहते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो इस प्रकार 10 के 10 प्रश्न कंप्लीट हो गए हैं। क्वेश्चन ऑफ the day का कोई क्वेश्चन नहीं है क्योंकि आप लोग इसका आंसर नहीं देते हैं कमेंट सेक्शन में, इसलिए वो क्वेश्चंस को हटा दिया गया है। और ऐसे ही आपका रवैया रहा, ऐसे ही पढ़ाई करोगे तो मोस्ट आईएमपी क्वेश्चंस के वीडियो आने बंद हो जाएंगे। ओके, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पहली बार सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बाकी प्लेलिस्ट डाल दिया गया है, 1 से लेकर 7 तक सभी पार्ट को मैं कवर किया हूँ। जाओ प्लेलिस्ट में वीडियो को देखो, फिर किस सब्जेक्ट का वीडियो चाहिए, किस सब्जेक्ट का मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन या फिर एक्सेट्रा जो भी चाहिए कमेंट सेक्शन में लिख देना, आपको वीडियोस मिल जाएंगे। मैं वीडियो को एंड करता हूँ, आपके एग्जाम के लिए all the best, bye bye.